नमस्कार, मैं हूं अंकुर और आप देख रहे हैं सत्य हिंदी का न्यूज बुलेटिन। एक नजर अब तक की सुर्खियों पर। ईरान ने इसराइल पर हमले की धमकी दी थी और कई बार कह चुका है कि हाँ, हमला तो हम करेंगे ही, मजबूत जवाब देंगे। लेकिन इस बीच अब यह चर्चा चल रही है कि क्या हमले में देरी के बीच में ईरान और अमेरिका में कुछ डील हुई है, क्योंकि ईरान के सुप्रीम लीडर ने खामेनेई ने चौंकाने वाली टिप्पणी की है। उन्होंने ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर अमेरिका के साथ बातचीत को फिर से शुरू करने का संकेत दिया और ईरान की सरकार से कहा कि उसके दुश्मन के साथ बातचीत करने में कोई बाधा नहीं है। हालांकि खामेनेई ने यह भी दोहराया कि अमेरिका पर भरोसा नहीं किया जा सकता। सरकारी टेलीविजन पर इसके साथ ही इसराइल पर हमला करने की योजना का बड़ा संकेत दिया। उन्होंने कहा कि हमें अपनी उम्मीदें दुश्मन पर नहीं टिकानी चाहिए, अपनी योजनाओं के लिए हमें दुश्मनों की मंजूरी का इंतजार नहीं करना चाहिए। कुछ जगहों पर एक ही दुश्मन से भिड़ना विरोधाभासी नहीं है, इसमें कोई बाधा नहीं है। इसके साथ ही खामेनेई ने राष्ट्रपति पेजेश्कियान के मंत्रिमंडल को भी चेतावनी दी कि दुश्मन पर भरोसा मत करो। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति और इस बार राष्ट्रपति पद की रेस में शामिल ट्रंप ने रूस की सेना की तारीफ की है। उन्होंने रूसी सेना के युद्ध कौशल की खुलकर तारीफ की। ट्रंप ने कहा कि रूसी सेना को सर्दियों की परिस्थितियों में लड़ने का अच्छा अनुभव है। उन्होंने कहा कि आप जानते हैं, रूस सर्दियों में लड़ने में बहुत अच्छा है, वो जीते हैं। उन्होंने जर्मनी को हराया और उन्होंने नेपोलियन को भी हराया। उन्हें हराना आसान नहीं है और उनकी सेना बहुत बड़ी है। हालांकि साथ ही कहा कि यूक्रेन को हराना आसान नहीं है, लेकिन यूक्रेन को हमने बहुत सारा पैसा दिया है। बता दें, ट्रंप कई बार कह चुके हैं कि वो राष्ट्रपति बने तो तुरंत ही युद्ध खत्म करा देंगे। यूक्रेनी आर्मी चीफ ने रूस के कुर्स्क क्षेत्र में ऑपरेशन पर बड़ा खुलासा किया। कर्नल जनरल ओलेक्जेंडर सिरिस्की ने कहा कि यूक्रेनी घुसपैठ एक बहुत बड़ा दांव था। यूक्रेनी अधिकारी ने दावा किया कि इस योजना का उद्देश्य रूस को प्रमुख आगे के मोर्चों से सैनिकों को हटाने के लिए मजबूर करना था, लेकिन पूरी तरह से इसमें हम सफल नहीं हो पाए। हालांकि इसके साथ ही उन्होंने कहा कि कुर्स्क अभियान में रूसी सेना की एक बड़ी संख्या को हम वहां से हटा दिया गया है। उन्होंने कहा कि रूसी सैनिकों को यूक्रेन के दक्षिण से वापस बुला लिया गया है। अभी तक हम कह सकते हैं कि लगभग तीस हजार सैनिकों को कुर्स्क मोर्चे पर भेजा गया है और ये संख्या बढ़ती जा रही है। उन्होंने कहा कि रूस पोक्रोवस्क मोर्चे पर अपनी ताकत को मजबूत कर रहा है। पहली बार संख्या का खुलासा करते हुए सिरिस्की ने कहा कि यूक्रेन ने कुर्स्क क्षेत्र में अपने ऑपरेशन के दौरान पांच सौ चौरानवे रूसी सैनिकों को पकड़ लिया। पश्चिम बंगाल में लेडी डॉक्टर की हत्या के मामले में बढ़ते तनाव के बीच मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कड़ी चेतावनी देते हुए कहा कि याद रखें, अगर बंगाल जला तो असम, बिहार, झारखंड, ओडिशा और दिल्ली भी जलेंगे। सी एम के इस बयान पर BJP के नेता सुकांत मजूमदार ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को चिट्ठी लिखी है। उन्होंने कहा कि इस तरह की राष्ट्र विरोधी टिप्पणियां किसी संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति की आवाज नहीं है। सुकांत मजूमदार ने चिट्ठी लिखते हुए कहा कि ममता बनर्जी ने उकसाने वाले बयान दिए हैं। सी एम ने टी एम सी की स्टूडेंट यूनियन को संबोधित करते हुए कहा कि मैंने कभी बदला नहीं लिया, लेकिन अब जो करना है करो। मजूमदार ने कहा यह राज्य के मुख्य पद से बदले की राजनीति का खुला समर्थन है। वो बेशर्मी से देश विरोधी टिप्पणी करती हैं और कहती हैं, याद रखें, अगर बंगाल जलता है तो असम, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और दिल्ली भी जलेंगे।
कोलकाता में आरजी कर मेडिकल कॉलेज की ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और मर्डर के खिलाफ विरोध प्रदर्शनों के बीच पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा है कि उनकी सरकार बलात्कारियों को मौत की सजा दिलाने के लिए बिल लेकर आएगी। उन्होंने कहा कि अगले सप्ताह हम विधानसभा का सत्र बुलाएंगे और बलात्कारियों की मौत की सजा सुनिश्चित करने के लिए दस दिन के भीतर बिल पारित कर देंगे। इसके बाद हम इस बिल को गवर्नर को भेज देंगे। अगर उन्होंने बिल को मंजूरी नहीं दी तो हम राजभवन के बाहर धरना देंगे। इस बिल को पारित कराना ही होगा और इस बार वो अपनी जिम्मेदारी से मुकर नहीं सकेंगे। बता दें, कोलकाता में ट्रेनी डॉक्टर के रेप और हत्या मामले में लोगों का प्रदर्शन अभी भी जारी है। कोलकाता रेप और मर्डर के विरोध में मंगलवार को नबान्न अभियान के दौरान हिंसा को लेकर BJP के बारह घंटे के बंद के विरोध में टीएमसी कार्यकर्ता भी सड़क पर उतर आए। उत्तर चौबीस परगना जिले में टीएमसी कार्यकर्ताओं को प्रदर्शन के कारण बंगांव सियालदह के बीच ट्रेन सेवाएं बाधित हुईं। उधर बंद के दौरान कई जगह BJP कार्यकर्ताओं ने सड़क पर जाम लगाया और राज्य परिवहन निगम की बसें रोकी। कुछ जगहों पर पुलिस ने बल प्रयोग किया। इस दौरान बसों के चालक हेलमेट पहने काम करते हुए दिखाई दिए। पश्चिम बंगाल में विधानसभा को बुलाए गए BJP के बंद के दौरान हिंसा में दो लोग घायल हुए हैं। उत्तरी चौबीस परगना के भाटपाड़ा में BJP नेता प्रियांगु पांडे की कार पर हमले और गोलीबारी में दो लोग घायल हुए। BJP नेता अर्जुन सिंह ने आरोप लगाया कि प्रियांगु पांडे की कार पर आज हमला हुआ है और गोली चलाई गई है। ड्राइवर को गोली मारी गई है और सात राउंड की फायरिंग की गई। ये सब ए सी पी की मौजूदगी में हुआ है। दो घायल हुए हैं, जिसमें एक की हालत गंभीर है। उन्होंने इस हमले के लिए टीएमसी को जिम्मेदार बताया और कहा कि प्रियांगु पांडे की हत्या की योजना बनाई गई थी। बंगाल में डॉक्टर के साथ जो हुआ वो हैवानियत थी, इससे क्रूर कुछ हो नहीं सकता। हालांकि बंगाल की घटना के बाद देश में ऐसे कई मामले आ चुके हैं। नर्स के साथ हैवानियत के मामले आ चुके हैं। बिहार से भी दरिंदगी और हैवानियत के मामले आए हैं, उत्तराखंड से भी आए हैं, लेकिन मुद्दा बंगाल का बना हुआ है। राष्ट्रपति भी किसी भी केस में नहीं बोली हैं, लेकिन अब बोली हैं वो भी बंगाल के केस में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा है, उन्होंने कहा है कि वो इस घटना से निराश और डरी हुई हैं। राष्ट्रपति ने कहा कि बेटियों के खिलाफ इस तरह के अपराध मंजूर नहीं हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि अब बस बहुत हो गया, कोई भी सभ्य समाज अपनी बेटियों और बहनों पर इस तरह के अत्याचारों की अनुमति नहीं दे सकता है। राष्ट्रपति मुर्मू के बयान पर टीएमसी नेता कुणाल घोष ने कहा कि राष्ट्रपति को आरजी कर के बारे में बोलते हुए सुना, मैं उनका सम्मान करता हूं। उन्होंने आगे कहा कि उन्नाव, हाथरस, बिलकिस, मणिपुर पर कुछ नहीं बोला, ओडिशा, महाराष्ट्र, उत्तराखंड नहीं देखा। साक्षी मलिक जैसे गोल्ड गर्ल के विरोध के दौरान आप चुप क्यों रहीं? क्या BJP के खिलाफ बोलना मुश्किल है?
पिछले दस सालों से मनी लॉन्ड्रिंग के मामलों में नेता और बाकी कई लोग जेल में बंद हुए। ई डी अभी तक पी एम एल ए में जिसको गिरफ्तार करती थी उसको जमानत मिलना असंभव था, क्योंकि मोदी सरकार ने उसमें संशोधन करके जमानत को लगभग असंभव बना दिया था। लेकिन अब दस साल बाद कई विपक्षी नेताओं के द्वारा ये झेले जाने के बाद supreme court ने एक फैसला दिया है। कोर्ट ने कहा है कि पी एम एल ए यानी मनी लॉन्ड्रिंग पर रोकथाम वाले कानून के मामले में जमानत देना नियम है, जबकि ऐसे मामलों में जेल भेजना अपवाद है। बुधवार को प्रेम प्रकाश को जमानत देते हुए supreme court ने यह टिप्पणी की। प्रेम प्रकाश पर आरोप है कि मनी लॉन्ड्रिंग मामले में वो झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के सहयोगी हैं। बता दें, एक दिन पहले ही supreme court ने भारत राष्ट्र समिति यानी बी आर एस की नेता के कविता को भी जमानत दी है। के कविता को दिल्ली सरकार की शराब नीति से जुड़े कथित घोटाले में गिरफ्तार किया गया था। उन पर भी पी एम एल ए के तहत मामला दर्ज किया गया था, जबकि इसी महीने दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को भी जमानत मिली है। जस्टिस विश्वनाथन ने फैसला सुनाते हुए कहा, पी एम एल ए केस में भी बेल एक नियम है और जेल अपवाद है। हालांकि लोगों का कहना है कि supreme court कई सालों लेट हो गया है, लेकिन अब देखते हैं कि क्या बदलाव आने वाला है या वैसा ही चलता रहेगा जैसा चल रहा था। कतर में भारतीय नागरिक से गुरु ग्रंथ साहिब लेने के मामले में भारतीय विदेश मंत्रालय ने बयान जारी किया है। बुधवार को जारी बयान में विदेश मंत्रालय ने कहा, कतर के अधिकारियों ने दोहा स्थित हमारे दूतावास में आज श्री गुरु गोविंद साहिब सौंप दिए हैं, जो एक भारतीय नागरिक से लिए गए थे। ये मामला बिना अनुमति के धार्मिक प्रतिष्ठान चलाने से जुड़ा हुआ है। केंद्रीय कृषि मंत्री और झारखंड के BJP चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने झारखंड मुक्ति मोर्चा में चंपाई सोरेन की कथित अनदेखी के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को घेरा है। उन्होंने कहा है कि चंपाई सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता हैं, लेकिन हेमंत सोरेन ने उन्हें अचानक मुख्यमंत्री पद से हटा दिया। वो चंपाई सोरेन की जासूसी भी करवा रहे हैं। एक डरा हुआ मुख्यमंत्री और क्या भी कर सकता है। उन्होंने कहा कि चंपाई सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठतम नेता हैं, वो झामुमो के संस्थापक सदस्य भी हैं, लेकिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी उन्हें अपमानित करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। अपनी ही पार्टी के इतने बड़े नेता को साजिश के तहत मुख्यमंत्री पद से हटाना और सत्ता के लालच में झटपट स्वयं सी एम की कुर्सी पर बैठ जाना, ये आदिवासी समुदाय के एक बड़े नेता का घोर अपमान है और पूरे आदिवासी समाज के साथ दुर्भाग्यपूर्ण व्यवहार है। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार अब डिजिटल मीडिया को कंट्रोल करने पर उतर आई है। योगी अब PM Modi की तरह वो नहीं कहना चाहते जो PM Modi ने पहले कहा था कि वो मीडिया को मैनेज नहीं कर पाए। योगी सरकार ने कैबिनेट बैठक में डिजिटल मीडिया की नीति को मंजूरी दे दी है। इस नीति के तहत सरकार की जय जय करने पर विज्ञापन मिलेगा, लेकिन अगर सरकार को आपका कंटेंट, रील या फिर पोस्ट पसंद नहीं आया तो जेल भी भेजा जा सकता है। मतलब अगर किसी ने खिलाफत या सरकार विरोधी कंटेंट परोसा तो तीन साल से उम्र कैद की सजा का प्रावधान रखा गया है।
अब ये आपको सोचना है कि जेल जाना है या पैसे लेना है। सरकार तो खुलकर सामने आई है। ये पॉलिसी राज्य के उन लोगों के लिए भी होगी जो यूपी के बाहर रह रहे हैं। ट्विटर, Facebook, Instagram और यूट्यूब में से प्रत्येक को सब्सक्राइबर और फॉलोअर्स के आधार पर चार हिस्सों में बांटा गया है। इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर प्रचार प्रसार करने वालों के लिए भुगतान की राशि क्रमशः पांच लाख, चार लाख, तीन लाख और दो लाख रुपए प्रति महीने रखी गई है। वहीं यूट्यूब पर वीडियो, शॉर्ट्स और पॉडकास्ट के जरिए प्रचार प्रसार करने वालों को क्रमशः आठ लाख, सात लाख, छह लाख और चार लाख प्रति महीने के हिसाब से दिया जाएगा। सरकार की ओर से जारी पॉलिसी के अनुसार किसी भी स्थिति में कंटेंट राष्ट्र विरोधी नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो उन पर एक्शन लिया जाएगा। अब बात यह है कि तय सरकार करेगी कि राष्ट्र विरोधी है या नहीं। बात साफ है कि पैसे लोगे नहीं तो जेल जाओ। आर एस एस चीफ मोहन भागवत को अब PM Modi और अमित शाह जैसी सुरक्षा दी जाएगी। उनके जेड प्लस सुरक्षा कवर को बढ़ाकर एडवांस सिक्योरिटी लाइजन कर दिया गया है। ऐसे में उनकी सुरक्षा में अब और सुरक्षाकर्मी तैनात किए जाएंगे। उनका सुरक्षा घेरा पहले से भी ज्यादा पुख्ता होगा। हाल ही में गृह मंत्रालय की ओर से की गई समीक्षा बैठक के बाद यह फैसला लिया गया है। टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर के मुताबिक समीक्षा बैठक में पाया गया कि गैर BJP शासित राज्यों में मोहन भागवत की सुरक्षा के दौरान ढिलाई बरती गई है। ऐसे में संभावित खतरे को देखते हुए सुरक्षा में इजाफा करने का फैसला लिया गया। BJP ने जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनावों के लिए दो दिन पहले वापस ली गई अपनी उसी लिस्ट को फिर से जारी कर दिया है। बस एक नाम में बदलाव किया है। इसमें तीन पूर्व मंत्रियों को जगह दी गई है और दूसरे दलों से आए कई लोगों को उम्मीदवार बनाया गया है, जबकि निर्मल सिंह जैसे बड़े नामों को जगह नहीं मिली है। बता दें कि सोमवार को BJP ने उम्मीदवारों की पहली सूची को रद्द कर दिया था, क्योंकि पार्टी के पुराने नेताओं को किनारे लगाए जाने से कार्यकर्ताओं में गुस्सा था और वो विरोध प्रदर्शन पर उतर आए थे। हालांकि पार्टी ने कहा था टाइपिंग त्रुटि की वजह से लिस्ट वापस ले ली गई, लेकिन सूची वापस लेने के चौबीस घंटे बाद ही पार्टी ने उसी सूची को फिर से जारी किया है। दिल्ली पुलिस के साइबर क्राइम यूनिट ने चीफ जस्टिस D Y Chandrachud का नाम लेकर पैसे मांगने के आरोप में एक सोशल मीडिया हैंडलर के खिलाफ एफ I R दर्ज की है। पिछले हफ्ते एक वकील द्वारा एक्स पर शेयर की गई पोस्ट के वायरल होने के बाद सी जे आई ने साइबर इंपर्सोनेशन पर ध्यान देना सीखा है। पोस्ट में सी जे आई के रूप में खुद को पेश करने वाले एक व्यक्ति ने कैब लेने के लिए पांच सौ रुपए के डिजिटल ट्रांसफर करने को कहा था। दरअसल एक एक्स यूजर ने बताया कि उसके पास एक मैसेज आया। उस मैसेज में लिखा था कि हेलो, मैं सी जे आई हूं और हमारी कॉलेजियम की तत्काल बैठक है और मैं कनॉट प्लेस में फंसा हुआ हूं, क्या आप मुझे कैब के लिए पांच सौ रुपए भेज सकते हैं? अदालत पहुंचते ही मैं आपको यह रकम वापस कर दूंगा। ये मैसेज सेंड फ्रॉम आईपैड के साथ खत्म हुआ। मैसेज भेजने वाले की तस्वीर में सी जे आई चंद्रचूड़ की ही तस्वीर दिखाई गई। इस धोखाधड़ी की खबर के सामने आने के बाद supreme court ने साइबर सेल में शिकायत दर्ज कराई। अधिकारियों का कहना है कि इस मामले की जांच की जा रही है और ठग की तलाश हो रही है।
राज्यसभा उपचुनाव में ग्यारह सदस्य निर्विरोध चुन लिए गए हैं, जबकि तीन सितंबर को एक सीट पर मतदान होगा। मंगलवार को पूर्व मंत्री उपेंद्र कुशवाहा, Congress के वरिष्ठ नेता अभिषेक मनु सिंघवी, केंद्रीय मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू और जॉर्ज कुरियन राज्यसभा के लिए निर्विरोध चुन लिए गए। मलयालम फिल्म इंडस्ट्री महिलाओं के खिलाफ शोषण करने के लिए घिरी हुई है। हेमा कमेटी की रिपोर्ट आने के बाद फिल्म इंडस्ट्री चारों तरफ से घिर गई है। अभिनेत्रियों ने बताया कि कैसे पुरुष इंडस्ट्री में उनका शोषण करते थे। रिपोर्ट आने के बाद बाकी एक्ट्रेस भी मैदान में उतर आई और आरोप लगाया। मलयालम फिल्मों के अभिनेता सिद्दीकी पर एक अभिनेत्री ने यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए, जिसके बाद अब उनके खिलाफ बलात्कार का एक मामला दर्ज किया गया है। पुलिस ने बुधवार को ये जानकारी दी। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व तेज गेंदबाज Zaheer Khan I P L franchise Lucknow Super Giants के मेंटोर बनाए गए हैं। उन्होंने दो हज़ार ग्यारह वनडे विश्व कप में सबसे ज्यादा विकेट हासिल किए थे। बाएं हाथ के पूर्व तेज गेंदबाज जहीर खान गेंद को दोनों तरफ स्विंग कराने के लिए जाने जाते हैं। वो टेस्ट क्रिकेट में कपिल देव के बाद भारत के दूसरे सबसे सफल गेंदबाज हैं।
अब तक की सुर्खियों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम के साथ।